बृहस्पति देव को सभी नौ ग्रहों में सबसे शक्तिशाली व पवित्र ग्रह माना गया है। बृहस्पति ग्रह बड़े ही उदार ग्रह है, वह ज्ञान के भंडार हैं। जिस जातक की कुंडली में बृहस्पति ग्रह मजबूत रहते हैं, वे जातक धन संपत्ति, मान सम्मान और वैवाहिक जीवन में सुख शांति व तीव्र बुद्धि के स्वामी बनते हैं। इसके विपरीत कुंडली में कमजोर बृहस्पति ग्रह जातक को उपरोक्त सभी प्रकार से पीड़ित करता है। कुंडली में सभी ग्रहों का अपना अपना महत्व होता है। कुछ ग्रह पापी एवं क्रूर होते हैं तो कुछ ग्रह देव श्रेणी में आते हैं। बृहस्पति ग्रह भी ऐसा ही एक ग्रह है जो देव श्रेणी में आता है। जिस जातक की कुंडली में बृहस्पति ग्रह की स्थिति मजबूत होती है, उन्हें समाज में मान सम्मान और धन की दृष्टि से भी लाभ अवश्य मिलता है। आज हम आपको बृहस्पति देव के एक ऐसे यंत्र लॉकेट तावीज के विषय में जानकारी देंगे, जिसको यदि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार विधिवत तैयार करके गले में धारण किया जाए तो बृहस्पति ग्रह से जो भी प्रभाव हैं, जो कम मिल रहे हैं प्रभाव, उनमें आपको लाभ अवश्य मिल सकता है। ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से जातक की कुंडली में बृहस्पति ग्रह कमजोर होने पर बृहस्पति देव के मंत्र द्वारा, यंत्र द्वारा उनका पूजन कर लाभ प्राप्त किया जा सकता है। आज हम आपके लिए बृहस्पति देव का चमत्कारी सिद्ध यंत्र लॉकेट तावीज लेकर आए हैं, जिसे मात्र गले में धारण करने से आपके सभी कष्ट दूर होने वाले हैं। यह बृहस्पति यंत्र लॉकेट विधिवत भोजपत्र पर तैयार कर मंत्र शक्ति द्वारा सिद्ध किया गया है। आइए जानते हैं किस प्रकार से आप बृहस्पति देव का यह यंत्र लॉकेट घर पर ही तैयार कर सकते हैं। यदि आप इसे घर पे तैयार करना चाहते हैं स्वयं से, तो हम जो आपको विधि बता रहे हैं उसका आप अनुसरण करते जाएं। बृहस्पतिवार की सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर एक छोटे से भोजपत्र पर अनार की कलम द्वारा अष्टगंध युक्त लाल स्याही से आपको जो स्क्रीन में यंत्र दिखाई दे, दे रहा है उस यंत्र को अंकित करें।
यंत्र बनाने के पश्चात इसे अच्छे से मोड़कर एक चांदी के तावीज़ में डाल लें। अब इस चांदी के तावीज़ को अच्छे से बंद कर इसमें लाल धागा डाल लें। इस प्रकार से बृहस्पति देव का चमत्कारी यंत्र लॉकेट बनकर तैयार हो जाता है। अब इसका विधिवत पूजन करें। विधिवत पूजन के उपरांत बृहस्पति देव के 1100 मंत्र जप की संख्या में मंत्रों का जप करना चाहिए और उसके बाद में एक छोटा सा हवन किया जाना चाहिए। हवन के अंत में लॉकेट को हवन के ऊपर से 21 बार घुमाकर हवन की विभूति से तिलक करना चाहिए। इस प्रकार से बृहस्पति जी का यह सिद्ध यंत्र लॉकेट अभिमंत्रित हो जाता है और आप इसे अब गले में धारण कर सकते हैं। अल्टीमेट ज्ञान ज्योतिष केंद्र आचार्य एस एन शर्मा जी के मार्गदर्शन द्वारा बृहस्पति देव का यह चमत्कारी यंत्र लॉकेट विधिवत तैयार कर जातक के नाम व गोत्र द्वारा मंत्र शक्ति द्वारा अभिमंत्रित किया जाता है। इसे गले में धारण करें व कमजोर बृहस्पति ग्रह की स्थिति को मजबूत बनाएं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर द्वारा आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं और अभी तक आपने अल्टीमेट ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।